नमस्कार साथियों, आज हम जानेंगे महिंद्रा अर्जुन पास्षो पश्च्पन अल्ट्रावन ट्रैक्टर के बुद्नी टेस्ट रिपोट के बारे में, जिसमें हम जानेंगे ट्रैक्टर की पिटी यू एच्पी, ड्राबर यू एच्पी, टॉर्क, बैक अप टॉर्क के साथ हम जानेंगे ट्रैक्टर की हैड्रोलिक लिप्टिम कैपिसिट के बारे में, और इसमें हम एक बात पर हम ज्यादा फोकस कहेंगे, जो वो पाइंट है, यह से स्पेसिविक फिल कंजेप्शन, जिससे हमें पता चलता है कि हमें ट्रैक्टर कितना माइलेज देगा, माइ भारत सरकार की, केंदरिय खुरूशी, मशिनरी, एवं प्रसिक्षन, सवांश्थान त्रैक्टर नगर बुद्नी ने, तो देखते हैं ट्रैक्टर की टेस्ट्रिपोट के पाइंगे, पहला पाइंट है, इंजिन स्पीड, तो मैक्जिमिमम स्पीड एट नो लोड, अगर हम ट्रैक्टर को खाली चलाएंगे तो हम 2.25 से लेकर 3.25 के बीच में हम चलाएंगे तो इससे हमें पाउर और माइलेज दोनों अच्छा मिलेगा इस ट्रैक्टर का लो ऐने आइडियल स्पीड है साड़े साथ सू से लेकर साड़े 800 के बीच में साड़े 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 साड़ और माईलेज भी कम हो जाएगा तो अगला अगे हम दिखते हैं रिटेट स्पीड एन्हें रिटेट आरपीम टैक्टर के पीटियो और ड्राबर यूज के लिए टैक्टर के आरपीम है तो इंजन की बेसिक जान कर लेते हैं हमारा टैक्टर का इंजन है फूर स्ट्रोक फूर फूर सिलेंडर वर्टिकल इन लाइन एक चौरानवेब एमेम का इस टैक्टर का बोर है तो एक सोदस एमेम का इस टैक्टर का स्ट्रोक है इस टैक्टर का इंजन की क्विबिक तो चारो शियंड्र का मोनो पिलॉक इस इंजिन का है तो आगे हम देखेंगे टैक्टर की पीट्यो के बारे में तो पीटे में जानंगे हम कि hiss कितनी है इसके साथ सेपसे कितनी है तो पहले। हम लेक्षेंगे ट्रव की growth की कितनी है तोak हैma वो गाल के इस्ट प्रफ बेस्टी टकर ढूर्स भी हम केवी को करन देखेंगे थे लाग अब करके देखेंगे तो इस ट्रेक्ट है करके देखेंगे तो 1.3592 is equal to 1 HP होता है तो इसी फार्मूले को हम ट्राय यूज करके इस ट्रैक्टर की PTO HP निकलेंगे तो 1.3592 इस ट्रैक्टर की KV 32.4 तो हम इससे हमें ट्रैक्टर की PTO HP निकल के आएंगी इस ट्रैक्टर की PTO HP 44.03 तो इस ट्रैक्टर की पूरी की पूरी चब्वालिस HP की इस ट्रैक्टर की PTO है अगला पाइट हम देखेंगे कि इस ट्रैक्टर की SFC कितनी SFC याने specific fuel consumption to maximum power अगा इस ट्रैक्टर से हम ज्यदा ज्यदा पावर लेंगे तो यह ट्रैक्टर लेगा 241 ग्र्याम पर के वी पर हवर की हिसाब से और इसी SFC कुक्त कंपेंट डिकलियर किया है 251 पर 211 से भी कम मिलिए यह हमारे की संसातिव के लिए बहुत अच्छी बात है 241 ग्र्याम अगर इससे भी कम होगा तो वह ट्रैक्टर इससे भी अच्छा पावर देगा तो देखते 241 ग्र्याम पर के वी पर हिसाब से फ्यूल ले रहा है तो हमें पावर कितना देता है यह ट्रैक्टर तो यह ट्रैक्टर देता है maximum equivalent crank shaft torque 116.3 Nm का torque देता है इसी torque को company है डिकलियर किया है 111.48 Nm का torque company है डिकलियर किया है लेकिन हमें मिला है 116.3 Nm का torque तो इसी के साथ हम देखेंगे इस tractor का backup torque तो backup torque है 22.43% का इस tractor का backup torque है याने हमारे tractor को जब भी कभी ज़्यादा लोड आता है तो जिस tractor का ज़्यादा ज़्यादा जितना ज़्यादा backup torque होगा तो वो tractor उतनी लोड को उतनी आसानी से खीच पाएगा तो इस tractor का backup torque है 22.43% का backup torque थे तो इसमें main point है साथियो SFC की SFC tractor की 41 है यह यह बहुत अच्छी बात है कि 41 ग्रैम में हमको ज़्यादा पावर मिल रही है और टार्ग भी बैकप टार्ग भी बहुत अच्छा है तो आगे हम देखेंगे ट्राबर परफार्फ्र्मस आगे हम टार्ग गन्तर से कंवेछ कर लेंगे तो हम लगाते हैं कलकुलेटर तो इस टंहों है मैचिमम ड्रोबर पावर विद स्टंडर्डड ब्लस्ट तो इस ट्रोइब बलस्ट किया है ज् verd b बलस्ट बनाए और या नहीं पम्पनि कम्पनी जादे गेखता है कंपनी मानती है उससे है strd की ड्राबार पावर है 27.8 कीवी के इस ट्राइक्टर की ड्राबार पावर है तो इसी हम केवी को फिर CHP में कर लेंगे कैलकुलेटर लगा कर तो वही फार्मॉला है अपना 1.3592 इंटू हम उसको 27.8 को 8 से उसको मल्टिपलाई कर देंगे तो हमारा HP निकल करके आएगी तो हम 1.3592 को हम 27.8 से मल्टिपलाई कर देंगे तो हमारे HP निकल करे आयाएगी तो हम इस ट्राइक्टर की ड्राबार HP है 37.78 तो नियर अबाउट सेवन ट्राइक्टर की ड्राबर एच्पी है तो इंजन किते भी last यह यह हो हुदू कि वह ही होती थी क्योंकि जेयर वकसे से निकल कर क्राहन चानल का लाइड Сब्सक्राइब होता है उससे निकल किलो नीटन एकशनर ग्राम के कुछ किछ सम्तिंग होता है निए तो ArtLife HI, कनभान के येश्शन पूए तो ये धी गजेंग है वेल ईप्राफर्मर्म ऐट ज मतले प्राव ब very से अच्छी है तो यही यही था साथियो और टेस्ट रिपोर्ट के बारे में अगर इससे जूड़े आपके सवाब की दिए पास कोई भी क्वेश्चन हो तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं आपके सवाल का जवाब मिल जाएका साथियो तो हमारी महिनत आपके काम की थोड़